सिद्ध कीजिए कि वृत्त की दो जीवाओं में से बड़ी jiva केंद्र के निकट होती है। तो हमने चित्र बनाया, इस चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, दो जीवाएं हैं ए बी और सी डी। सी डी jiva बड़ी है ए बी jiva से, दूरी कितनी है? सी डी jiva की दूरी तो है ओ एन और जो ए बी jiva है उसकी दूरी है ओ एम। अब यहाँ जो दूरियां हैं वो लंबवत दूरी होती है, इसलिए ओ एन लंबवत है सी डी पर और ओ एम लंबवत है ए बी पर। तो यहाँ ओ वृत्त का केंद्र है, jiva सी डी बड़ी है jiva ए बी के, और हमें सिद्ध करना है कि जो दूरी है वो ओ एन छोटी है ओ एम के, अर्थात जो बड़ी jiva है उसकी दूरी उसकी दूरी केंद्र से नज़दीक है और जो छोटी दूरी है, जो छोटी jiva है उसकी दूरी अधिक है। ओ एम बड़ा है, ओ एन छोटा है। हमने रचना की और रचना में हमने ओ डी और ओ बी को मिला दिया, हमने ओ बी और ओ डी को मिला दिया। अब हम इसकी उपपत्ति को समझते हैं। तो ओ एम लंबवत ए बी है और ओ एन लंबवत सी डी है। यहाँ ओ एम जो है वो ए बी पर लंबवत है और ओ एन जो है वो सी डी पर लंबवत है, इसलिए एम बी जो होगा वो ए बी बटा दो होगा और एन डी जो होगा वो सी डी बटा दो होगा। जो एम बी है, एम बी वो ए बी को ए बी बटा दो होगा, क्योंकि जो लंब होता है केंद्र से डाला गया लंब वो jiva को समद्विभाजित करता है, इसलिए एम बी तो हो गया ए बी बटा दो और एन डी का मान हो गया सी डी बटा दो। सी डी का समद्विभाजन एन बिंदु पर हो रहा है, तो जो डी एन है या एन डी है वो सी डी का सी डी बटा दो है, और इसी प्रकार जो ए बी बटा दो है वो एम बी है। अब हम त्रिभुज O M B, O M B एक तो समकोण त्रिभुज है, दूसरा है ओ एन डी, दो समकोण त्रिभुजों को देखते हैं और इसमें बोधायन प्रमेय का प्रयोग करते हैं। तो ओ एम बी से तो हमने क्या प्राप्त किया, एम बी स्क्वायर बराबर हो गया O B square minus O M square. यहाँ पर जो लंब है, लंब के सामने वाली भुजा कर्ण होगी, इसलिए ओ डी का स्क्वायर बराबर हो गया O N square plus N D square. तो और इस त्रिभुज में ओ एम बी में त्रिभुज में क्या हो गया, कर्ण हो गया ओ बी, तो इसलिए ओ बी का स्क्वायर बराबर हो गया O M square plus M B square. तो त्रिभुज ओ एम बी से तो हमने क्या प्राप्त कर लिया, एम बी स्क्वायर बराबर O B square minus O M square, और दूसरे समकोण त्रिभुज ओ एन डी से हमने प्राप्त कर लिया कि एन डी स्क्वायर बराबर है O D square minus O N square, और ये हमारे समीकरण एक और समीकरण दो हो गए। अब यहाँ हमें दिया है कि ए बी छोटी है, jiva ए बी छोटी है सी डी से। यह हमें प्रश्न में हमने दिया गया है कि jiva ए बी छोटी है सी डी से, तो इसका मतलब दोनों के आधे भी छोटे होंगे, अर्थात ए बी बटा दो छोटा होगा सी डी बटा दो के। अब ए बी बटा दो हमने क्या प्राप्त किया है, ये है एम बी, और सी डी बटा दो हमने प्राप्त किया है एन डी, अर्थात एम बी छोटा है एन डी से, अर्थात एम बी एन डी से छोटा है। तो दोनों के स्क्वायर भी यही संबंध रखेंगे, एम बी स्क्वायर छोटा होगा एन डी स्क्वायर से। अब एम बी स्क्वायर और एन डी स्क्वायर हम समीकरण एक और दो में प्राप्त कर चुके हैं। तो समीकरण एक तो कहता है कि एम बी स्क्वायर क्या है, O B square minus O N O M square, N D square है O D square minus O N square. तो समीकरण एक और दो से हमने इन मानों को रख दिया, अर्थात O B square minus O M square छोटा हो गया O D square minus O N square से। अब यहां हम देखते हैं कि ओ बी और ओ डी वृत्त की त्रिज्याएं हैं। देखो ओ बी क्या है, ओ बी है वृत्त की त्रिज्या और ओ डी वृत्त की त्रिज्याएं हैं, अर्थात वो दोनों बराबर होंगी। तो हमने उन दोनों मानों को बराबर कर दिया। यहाँ पर ओ बी स्क्वायर और ओ डी स्क्वायर दोनों वृत्त की त्रिज्याएं हैं, अर्थात दोनों बराबर हैं। तो इसलिए हम क्या प्राप्त करते हैं कि माइनस का O M square less than हो गया माइनस का ओ एम स्क्वायर से। अब यदि किसी असमयिका में दोनों पक्षों में माइनस हो तो धनात्मक बनाने पर उनका जो असमयिका का चिन्ह है वो बदल जाता है। तो इसलिए O M square greater than हो गया ओ एम स्क्वायर के। क्या हुआ कि दोनों पक्षों में माइनस है, तो यदि असमयिका में दोनों पक्षों में ही माइनस हो तो हमें धनात्मक बनाना है यदि दोनों पक्षों को, तो चिन्ह बदलना पड़ता है। इसलिए ओ एम स्क्वायर बड़ा हो गया ओ एन स्क्वायर से, अर्थात ओ एम बड़ा है, ओ एम बड़ा है ओ एन से, और हमें यही सिद्ध करना है कि ओ एन छोटा है, ओ एन छोटा है ओ एम के। तो यही हमें सिद्ध करना है कि ओ एन, ओ एन जो है वो छोटा है ओ एम के, अर्थात जो बड़ी jiva है वो नजदीक है केंद्र के, छोटी jiva जो है ए बी वो दूर है। हमें यही तो सिद्ध करना है कि O N less than A M है, और हमने सिद्ध कर दिया है कि ओ एन लेस देन है ओ एम के, इति सिद्धम।